हेलो एवरीवन, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ABCD parameters. ओके, यहाँ पर देखेंगे ABCD parameters या ABCD constant क्या होता है। एक्चुअली ABCD parameter या ABCD constant को Transmission Line Constant या जनरलाइज्ड सर्किट कांस्टेंट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, ABCD constant actually होता क्या है? सीरीज इम्पीडेंस और शंट में <clears throat> शंट एडमिटेंस का कॉम्बिनेशन ABCD constant कहलाता है। ABCD constant क्या होता है? Transmission line can be modelled as two port network with one port as sending end and other as receiving end. तो जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन होता है ये एक प्रकार से टू पोर्ट नेटवर्क होता है, जिसमें एक पोर्ट इसका सेंडिंग एंड होता है और जो दूसरा पोर्ट होता है वो रिसीविंग एंड होता है। ठीक है, तो जो ये पोर्ट है ये आपका सेंडिंग एंड पोर्ट होता है और यहाँ पर रिसीविंग एंड पोर्ट होता है। इस तरह से एक पोर्ट सेंडिंग एंड और दूसरा पोर्ट रिसीविंग एंड होता है। ठीक है, यहाँ पर हम ABCD constant को मान लेते हैं। ABCD constant को मानने का तात्पर्य ये होता है कि जो हमारा कैलकुलेशन होता है उसको आसान बनाने के लिए, ठीक है, इम्पीडेंस या जो भी एडमिटेंस या बाकी जो पैरामीटर्स को हमें जो फाइंड करना होता है, हम ABCD constant को फाइंड करने के बाद हम आसानी से विभिन्न प्रकार के पैरामीटर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए हम यहाँ पर ABCD constant को लेकर जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन इक्वेशन है उसको हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो ये ट्रांसमिशन लाइन इक्वेशन है, इनके माध्यम से हम विभिन्न प्रकार के पैरामीटर्स को आसानी से फाइंड आउट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये आपका जनरल ट्रांसमिशन लाइन इक्वेशन है। ये सेंडिंग एंड वोल्टेज के लिए A receiving end voltage plus B receiving end current. इसके बाद जब हम सेंडिंग एंड करंट निकालेंगे तो I S sending end current equals to C receiving end voltage plus D receiving end current. तो यहाँ से हम सेंडिंग एंड वोल्टेज और रिसीविंग एंड वोल्टेज को इसके द्वारा फाइंड आउट कर सकते हैं। हम इन दोनों इक्वेशन को हम इस प्रकार से कुछ मैट्रिक्स के फॉर्म में भी शो कर सकते हैं। ठीक है, यदि मान लेते हैं कि यदि डी जो है वो ए के इक्वल है, मतलब ए इक्वल्स टू डी है, तो क्या कहेंगे कि जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन है वो क्या है, सिमेट्रिक है। यदि ए की वैल्यू डी के इक्वल है तो इस केस में जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन होगी वो सिमेट्रिक होगी। ट्रांसमिशन लाइन सिमेट्रिक का मतलब क्या है कि जो इसका इनपुट साइड से देखा जाए या मतलब कि जो सेंडिंग एंड सेंडिंग एंड की तरफ से देखा जाए या फिर रिसीविंग एंड की तरफ से देखा जाए, दोनों ही कंडीशन में जो इसका थेवेनिन इम्पीडेंस होगा वो सेम होगा। ठीक है, मतलब कि चल चलिए हम मानते हैं प्रैक्टिकली यदि बात करें तो यदि हम एक वायर मार्केट से लेकर आते हैं और उसका यदि हम चाहे वायर है चाहे हम इस छोर से इम्पीडेंस को मेजर करें या फिर इस छोर से मेजर करें, दोनों ही छोर से मेजर करने में हमको जो इम्पीडेंस मिलेगा वो सेम मिलेगा। तो प्रैक्टिकली जो हमारे ट्रांसमिशन लाइन होते हैं वो ऑलवेज सिमेट्रिक होते हैं, ठीक है। और जो हमारे ट्रांसमिशन लाइन होते हैं वो क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक है। रेसिप्रोकल का तात्पर्य है कि चाहे हम सेंडिंग एंड वोल्टेज यहाँ पर ले लें और रिसीविंग एंड वोल्टेज यहाँ पर ले लें, हमें सारे पैरामीटर्स या वोल्टेज सेम मिलेगा, आउटपुट हमें सेम मिलेगा, ठीक है। चाहे हम यहाँ पर सेंडिंग एंड वोल्टेज ले लें और यहाँ पर हम रिसीविंग एंड वोल्टेज ले लें, तब भी हमें जो आउटपुट है वो सेम मिलेगा, ठीक है। दोनों ही केस में हमें आउटपुट सेम मिलेगा, तो इसे क्या बोला जाता है, ये होता है रेसिप्रोकल कंडीशन, ठीक है। All practically all transmission line are symmetric and reciprocal, ठीक है। जितनी भी हमारी ट्रांसमिशन लाइन होती हैं वो सिमेट्रिक और रेसिप्रोकल होती हैं, ठीक है। इसके बाद में हम देखेंगे यहाँ पर कि किस तरह से हम जो हमारे ABCD constant हैं उनको हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो हमारे दो इक्वेशन हैं, इन इक्वेशन को आप याद कर लीजिए। इन इक्वेशन के आधार पे हम चीज़ों को फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। यहाँ से मान लेते हैं कि जब हम क्या करें, जब हम हमारा जो रिसीविंग एंड है इसको हम क्या कर लें, ओपन सर्किट मान लेते हैं, ठीक है। जब ओपन सर्किट मानेंगे तो जो रिसीविंग एंड में करंट है, ठीक है, जो रिसीविंग एंड करंट है मान लेते हैं कि ये ट्रांसमिशन लाइन से लीविंग कर रहा है और जो सेंडिंग एंड करंट है वो ट्रांसमिशन लाइन में मान लेते हैं कि ये एंटर कर रहा है, ठीक है। तो हम रिसीविंग एंड को ओपन सर्किट मान लेते हैं तो उस केस में क्या होगा कि ओपन सर्किट में क्या होता है, करंट का मान क्या हो जाता है, जीरो। तो यहाँ पर करंट का मान जीरो हो जाएगा जब हम रिसीविंग एंड को ओपन करेंगे, ठीक है। तो उस केस में वी एस की वैल्यू, सेंडिंग एंड वोल्टेज की वैल्यू क्या होगी, उस ये जीरो हो जाएगा, तो हमको यहाँ से सेंडिंग एंड वोल्टेज मिल जाएगा V S equals to A V in V R, ठीक है, ए रिसीविंग एंड वोल्टेज। तो इसी चीज़ को हमने यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। जब हमारा रिसीविंग एंड एंड जो है वो ओपन सर्किटेड है तो रिसीविंग एंड करंट जीरो हो जाती है, तो यहाँ से आप वी एस मिल जाएगा और जो सेंडिंग एंड करंट है वो यहाँ से हमको ये मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे तो सेंडिंग एंड करंट इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, तो आपको यहाँ से ये इक्वेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो सेंडिंग एंड वोल्टेज और रिसीविंग एंड करंट आप, सॉरी सेंडिंग एंड वोल्टेज और सेंडिंग एंड करंट यहाँ से हम फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से आप ए, ए की वैल्यू को फाइंड कर लेंगे, A equals to V S मतलब sending end voltage divided by receiving end voltage, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे हम, A, A equals to sending end voltage divided by receiving end voltage, ठीक है। इसको हम बोलते हैं रिवर्स वोल्टेज गेन। एक्चुअली क्या होता है, जो हमारा वोल्टेज गेन होता है output voltage upon input voltage, लेकिन यहाँ पर इनपुट अपॉन आउटपुट है, इसलिए हम इसको reverse voltage gain at open circuit, ठीक है, हम इसे रिवर्स वोल्टेज गेन कहेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम सी निकालेंगे, तो यहाँ से आप सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, तो आ जाएगा sending end current divided by receiving end voltage, ठीक है। इसको हम बोलेंगे ट्रांसफर एडमिटेंस, ठीक है। जो हमारा इम्पीडेंस होता है वी बाई आई होता है, और जो हमारा एडमिटेंस होता है वो एक्चुअली I by we होता है। जैसे कि एडमिटेंस किसको बोलेंगे, जब सेम लाइन पे सेंडिंग एंड करंट और सेंडिंग एंड वोल्टेज हो तो हम एडमिटेंस बोलेंगे, लेकिन यहाँ पर सेंडिंग एंड करंट है और रिसीविंग एंड वोल्टेज है तो ये ट्रांसफर एडमिटेंस इसको बोलेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको ट्रांसफर एडमिटेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो हमारा सी कांस्टेंट है इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, इसकी यूनिट मो हो जाएगी, इसे आप हमेशा याद रखना। और जो आपका कांस्टेंट ए है इसकी यूनिट कोई यूनिट नहीं होगा, ये यूनिट लेस है, इसकी यूनिट नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पर कोई यूनिट नहीं होगी ए के लिए, और जो सी कांस्टेंट है इसकी यूनिट मो होगी, ठीक है। फिर इसके बाद में ओपन सर्किट इंपीडेंस की बात करें तो क्या होगा open circuit impedance, open circuit impedance from sending end, ठीक है। तो यहाँ से आप ओपन सर्किट इंपीडेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं, sending end voltage divided by sending end current at I R equals to zero, okay. तो यहाँ से आप इंपीडेंस को फाइंड आउट कर लेंगे, जो आपका ओपन सर्किट इंपीडेंस है ये हो जाएगा ए बाई सी, ठीक है। इसके बाद में हम यहाँ पर बात करेंगे जब हम रिसीविंग एंड को शॉर्ट सर्किट कर दें। पहले हमने क्या किया था, जो हमारा ये डायग्राम था इसको हमने पहले क्या किया था, ओपन सर्किट किया था यहाँ पर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसको शॉर्ट कर देंगे, इसको हम शॉर्ट कर देंगे। जब शॉर्ट करेंगे तो जो रिसीविंग, रिसीविंग एंड जो वोल्टेज है उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, और जो आपका करंट है वो सेम रहेगा, ठीक है। सिर्फ वोल्टेज की वैल्यू यहाँ पर जीरो होगी और करंट I R रहेगा, ठीक है। तो उस केस में जो सेंडिंग एंड अब जब शॉर्ट सर्किट करते हैं तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, यहाँ पर इसकी वैल्यू भी जीरो हो जाएगी। तो इस तरह से वी एस इक्वल्स टू आ जाएगा बी आई आर और I S equals to आ जाएगा डी आई आर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे we are zero हो गया तो आपको वी एस की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पर, और यहाँ पर आपको मिल जाएगी I S की वैल्यू, सेंडिंग एंड वोल्टेज और सेंडिंग एंड करंट की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। तो यहाँ से आप वी की वैल्यू को निकाल सकते हैं और यहाँ से आप डी की वैल्यू को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ से ये चीज़ें मिल जाएंगी। हम इसको क्या बोलेंगे, यहाँ V S divide by I, I R है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये क्या हो गया, ट्रांसफर इम्पीडेंस, ठीक है। We by आई हो जाएगा इम्पीडेंस, लेकिन ये सेंडिंग एंड वोल्टेज और रिसीविंग एंड करंट का रेशो है, ठीक है।
तो इसको हम ट्रांसफ़र इम्पीडेंस बोलेंगे एट शॉर्ट सर्किट, ठीक है। और इसकी जो यूनिट होगी, इसकी यूनिट हो जाएगी ओम, ठीक है। ये इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, जो बी कांस्टेंट है इसकी यूनिट ओम हो जाएगी। और डी के लिए देखेंगे तो ये sending end current divided by receiving end current, ठीक है। तो ये यूनिट लेस हो जाएगा, ठीक है, एम्पियर एम्पियर से कैंसिल हो जाएगा, तो और इसको बोलेंगे हम रिवर्स करंट गेन, ठीक है। तो इस तरह से हम चीज़ों को यहाँ पर ए, ए बी सी डी की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं और जो कि हमारे कांस्टेंट हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको वही चीज़ बताया गया है। फिर इसके बाद में यहाँ पर आप शॉर्ट सर्किट इम्पीडेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। Sending end impedance at short circuit, इस फॉर्मूले से आप क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, short circuit impedance. Short circuit impedance equals to आ जाएगा बी बाई डी। यहाँ से आप आसानी से शॉर्ट सर्किट इम्पीडेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस प्रकार से हम A B C D constant को या ए बी सी डी पैरामीटर को फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि ए बी सी डी की क्या यूनिट होती है, कौन से यूनिट लेस होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैंने बताया कि जब ए इक्वल्स टू डी होगा तो आपका ट्रांसमिशन लाइन सिमेट्रिक होगी, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, A D minus B C equals to one होगा या फिर A equals to B C होगा तो आपका ट्रांसमिशन लाइन रेसिप्रोकल माना जाएगा। और जैसे कि इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर मैंने बताया कि all practically all transmission line are symmetric and reciprocal, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। Thank you.